दोस्तों कभी सोचा है कि आपकी कार कैसे इतनी स्मूथ चलती है ये सब कमाल है आपकी कार में लगे सेंसर्स का आज इस वीडियो में हम आपको इन हीरो सेंसर्स से मिलाने वाले हैं जानेंगे कि कौन सा सेंसर क्या कमाल करता है और कैसे ये सब मिलकर आपकी गाड़ी को सुरक्षित और शांदार बनाते हैं सबसे पहले मिलते हैं एयर फ़लो सेंसर्स से ये सेंसर्स बताता है कि इंजन में कितनी हवा जा रही है ताकि पेट्रोल और हवा का सही मिक्स्चर बन सके। इससे इंजन स्मूथ चलता है और गाड़ी का माइलेज भी अच्छा रहता है। अगला नंबर है नौक सेंसर का। ये सेंसर इंजन की धड़कन सुनता रहता है। अगर इंजन में कोई गड़बड हो तो ये सेंसर उस आवाज को पकड़ लेता है और इंजन को सिगनल भेजता है कि खुद को ठीक करो। इससे इंजन को नुकसान नहीं पहुँचता है और उसकी उम्र बे आच जाती है। अब बात करते हैं इंजन स्पीड सेंसर की ये सेंसर इंजन की स्पीड पर नजर रखता है। अब मिलिए camshaft position sensor से यह sensor बताता है कि कौन सा valve कब खुलना है और कब बंध होना है ताकि petrol और हवा का mixture सही समय पर cylinder में जाए और engine बिल्कुल सही तरीके से काम करे अब बात करते हैं manifold absolute pressure sensor की जिसे छोटे नाम से MAP sensor भी कहते हैं यह sensor engine के अंदर हवा के दबाव को नापता है इसे पता चलता है कि engine कितना जोर लगा रहा है और उसे कितने petrol की जरूरत है अब मिलिए accelerator position sensor से जो आपके पैर की हरकत पर नजर रखता है जब आप accelerator दबाते हैं तो यह sensor उसकी position बताता है कि आप कितना तेज जाना चाहते हैं इस चानकारी से ही engine में petrol की मात्रा control होती है और गाड़ी की speed बरती है अब बात करते हैं voltage sensor की जो गाड़ी की बिजली व्यवस्था का महतुकूर्ण हिस्सा है यह sensor बैटरी के voltage पर नजर रखता है और यह सुनिश्चित करता है कि गाड़ी के सभी electronic parts को सही मात्रा में बिजली मिल रही है अगर बैटरी कमजोर हो रही है तो यह sensor चेतावनी देता है ताकि आप समय रहते बैटरी बदलवा सकें अब मिलिये oxygen sensor से जो पर्यावरण का ख्याल रखता है यह sensor गाड़ी के धुएं में मौझूद oxygen की मात्रा को नापता है इस जानकारी से ही engine में जाने वाले petrol और हवा के mixture को adjust किया जाता है ताकि गाड़ी से निकलने वाला धुएं कम से कम हो और production न फैले अब बात करते हैं एनोक्स sensor की जो हवा को साफ रखने में मदद करता है नोक्स यानि nitrogen के oxide जो गाड़ी के धुएं से निकलने वाली खतरनाग गैसें होती है ये sensor इन गैसों की मातरा को नापता है और engine को signal भीजता है कि वो अपने आपको adjust कर ले ताकि इन गैसों का उचसरजन कम से कम हो अब मिलिए ताप मान सेंसर से जो engine का बुखार चेक करता रहता है ये sensor engine के ताप मान पर नज़र रखता है और ये सुनिश्चित करता है कि engine ज्यादा गरम नाँए अगर engine का ताप मान परता है तो ये sensor चेताब नहीं देता है ताकि आप समय रहते गाड़ी रोक सकें और engine को ठंडा होने दें अब बात करते हैं fuel temperature sensor की जो petrol की quality पर नज़र रखता है ये sensor engine में जाने वाले petrol के ताप मान को नापता है petrol का ताप मान engine के performance को प्रभावित करता है इसलिए ये sensor ये सुनिश्चित करता है कि petrol सही ताप मान पर हो ताकि engine smooth चले अब मिलीए speed sensor से जो गाड़ी की speed बताता है ये sensor पहियों की गती को नापता है और इस जानकारी को speedometer में भेजता है इससे आपको पता चलता है कि आप कितनी तेजी से गाड़ी चला रहे हैं और आप speed limit के अंदर हैं या नहीं अब बात करते हैं parking sensor की जो आपकी parking की tension को दूर करता है ये sensor गाड़ी के आगे और पीछे लगे होते हैं और अगर कोई चीज नस्दीक आती है तो ये बीप करके आपको चेतावनी देते हैं इससे आप आसानी से और बिना किसी नुकसान के गाड़ी पार्क कर सकते हैं अब मिलिये rain sensor से जो बारिश को महसूस करता है ये sensor गाड़ी के शीशे पर लगा होता है और जब बारिश होती है तो ये अपने आप वाईपर चालू कर देता है इससे आपको बारिश में भी साफ दिखाई देता रहता है और आप सुरक्षिट drive कर सकते हैं अब बात करते हैं tire pressure sensor की जो आपके tire की सेहत का खयाल रखता है ये sensor हर tire के अंदर लगा होता है और उसके pressure पर नजर रखता है अगर किसी tire का pressure कम हो जाता है तो ये sensor आपको चेतावनी देता है ताकि आप समय रहते tire में हवा डलवा सकें और किसी भी दुरघटना से बच सकें अब मिलिये yaw sensor से जो गाड़ी का balance बनाये रखता है ये sensor गाड़ी के जुकने और मुडने की गती को नापता है इस जानकारी का इस्तिमाल गाड़ी के stability control system में होता है जो गाड़ी को फिसलने से बचाता है और उसे सडक पर स्थिर रखता है अब बात करते हैं steering angle sensor की जो आपके हाथों की हरकत को समझता है ये sensor steering भील के घूमने के angle को नापता है और इस जानकारी का इस्तिमाल गाड़ी के power steering और stability control system में होता है अब मिलिये accelerometer से जो गाड़ी की गती में होने वाले बदलाव को नापता है ये sensor गाड़ी के तेज होने, धीमे होने और मुडने के दौरान लगने वाले बल को नापता है इस जानकारी का इस्तिमाल गाड़ी के airbag system, stability control system और अन्य सुरक्षा features में होता है अब बात करते हैं gyroscope की, जो गाड़ी की दिशा और स्थिती के बारे में जानकारी देता है ये sensor गाड़ी के घूमने की गती और एंगल को नापता है इस जानकारी का इस्तिमाल गाड़ी के navigation system, stability control system और अन्य features में होता है अब मिले blind spot sensor से जो आपकी आँखों का दूसरा जोड़ा बन जाता है ये sensor गाड़ी के पीछे और side में लगे होते हैं और अगर कोई गाड़ी आपके blind spot में आती है तो ये आपको चेतावनी देते हैं अब बात करते हैं night vision sensor की जो अंधेरे में भी आपको साफ दिखाई देने में मदद करता है ये sensor infrared camera का इस्तिमाल करके रात में भी आगे का दृश्य साफ दिखाता है अब मिले driver monitoring camera से जो आपकी लुकों पर भी नजर रखता है ये camera आपके चेहरे को track करता है और अगर आपकी आँखें बंद हो रही हैं या आप ठके हुए लग रहे हैं तो ये आपको चेतावनी देता है अब बात करते हैं parking assist ultrasound sensor की जो parking को और भी आसान बना देता है ये sensor गाड़ी के आगे और पीछे लगे होते हैं और अगर कोई चीज नज़दीक आती है तो ये आपको चेतावनी देते हैं और साथ ही dashboard पर दूरी भी दिखाते हैं अब मिले remote keyless entry sensor से जिसने चाबी का इस्तेमाल ही खत्म कर दिया है ये sensor आपके remote की फोब से आने वाले signal को पहचानता है और अपने आप गाड़ी को unlock कर देता है अब बात करते हैं backup camera की जो आपको पीछे की सारी जानकारी देता है ये camera गाड़ी के पीछे लगा होता है और जब आप reverse gear लगाते हैं तो ये अपने आप चालू हो जाता है और आपको पीछे का द्रिश्य dashboard पर दिखाता है देखा दोस्तों कितने सारे sensors मिलकर आपकी गाड़ी को smart, सुरक्षित और शांदार बनाते हैं ये sensors आपकी हर यात्रा को आराम दायक और सुरक्षित बनाने के लिए हमेशा तयार रहते हैं तो अगली बार जब भी आप अपनी गाड़ी में बैठें तो इन hero sensors को जरूर याद रखना मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए topic के साथ तब तक के लिए बाई बाई